परीक्षाओं की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन पर क्लिक करना ना भूलें।
हेलो फ्रेंड्स, my self Pankaj और स्वागत है आपका लॉजिक Guru में। आ, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है PROGRAMMING WITH ASP.NET का लेक्चर नंबर थ्री। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते हुए इसको स्टार्ट करता हूँ। कौन कौन से टॉपिक हमने इसमें कवर करे। यूनिट टू चल रही है और इस वीडियो के बाद यूनिट टू एंड हो जाएगी और कल से हम स्टार्ट करेंगे अगले वीडियो से हम यूनिट थ्री। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कौन कौन से टॉपिक हम इसमें पढ़ेंगे। तो वो है हमारा web form, web form control और सर्वर कंट्रोल। इसके अतिरिक्त भी और भी टॉपिक आएंगे, हम देख लेते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन पर ज़रूर क्लिक करिए। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिए ताकि उनको काम में आए ये वीडियो जो कि D P G D C second sem में एस पी कर रहे हैं। चलिए तो बढ़ते हैं आगे, web form, web form control और सर्वर कंट्रोल के बारे में हम जान लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि WEB FORM होता क्या है। ASP.NET के ASP.NET के अंतर्गत WEB FORM web application का एक हिस्सा है और इसे विजुअल स्टूडियो के साथ ही शामिल किया गया है। WEB FORM का उपयोग आप ASP.NET web application बनाने के लिए कर सकते हैं। ठीक है, जैसा कि बताया वेब एप्लीकेशन के हिस्सा और इसका यूज़ हम वेब एप्लीकेशन बनाने के लिए करते हैं। WEB FORM ऐसे पेजेस होते हैं जिसके माध्यम से यूज़र अपने ब्राउज़र का उपयोग करके रिक्वेस्ट करता है। WEB FORM के WEB FORM के माध्यम या पेज के माध्यम से ही यूज़र रिक्वेस्ट करता है। ये पेज अर्थात web form H T M L, client script, server control या सर्वर कोड के संयोजन का उपयोग करके ही बनाए जाते हैं। एक WEB FORM वेब पेजेस किसी भी ब्राउज़र या क्लाइंट की डिवाइस में यूज़र की रिक्वेस्ट के अनुसार जानकारी को प्रस्तुत करते हैं। जैसा कि आप वेबसाइट को जब चलाते हैं तो ये सारी प्रोसेस आपके साथ होती होगी। विजुअल स्टूडियो का उपयोग करके आप WEB FORM बना सकते हैं। Visual Studio integrated development environment मतलब आईडीई आपको अपने WEB FORM पेजेस को डिज़ाइन करने के लिए सर्वर कंट्रोल को ड्रैग एंड ड्रॉप करने देता है। फिर आप आसानी से WEB FORM पेजेस के लिए के कंट्रोल्स के लिए एट्रीब्यूट्स, मेथड और इवेंट सेट कर सकते हैं। WEB FORM पेज के लिए आप server code, Visual Basic, C sharp जैसी डॉट नेट भाषा का उपयोग करके लिख सकते हैं। तो ये था आपका web form, web form, web pages. चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं तो आता है web server control. Web server control क्या होता है? वेब सर्वर कंट्रोल ऐसे कंपोनेंट होते हैं जिसका अपना एक पब्लिक इंटरफेस होता है और इसे एच टी एम एल टैग्स व एट्रीब्यूट्स का प्रयोग करके आवश्यकता के अनुसार कॉन्फ़िगर किया जा सकता है। ठीक है, साथ ही प्रत्येक वेब सर्वर कंट्रोल की एक यूनिक आईडी होती है और जिसके माध्यम से उसे पहचाना जाता है। किसी ASP.NET page में जिस किसी एलिमेंट्स के अंतर्गत रन एट सर्वर एट्रीब्यूट लिख दिया जाता है, वो एलिमेंट्स एक वेब सर्वर CONTROL की तरह कार्य करता है। इसको थोड़ा आसानी से समझाने की कोशिश करता हूँ आसान भाषा में कि आपने एच टी एम एल तो पढ़ा होगा, एच टी एम एल के अंतर्गत काफ़ी सारे एलिमेंट्स आपने पढ़े होंगे, फॉर्म के एलिमेंट्स जैसे textbox, radio button, check box, ये सब एलिमेंट्स आपके CLIENT CONTROL होते हैं। अगर इन्हीं कंट्रोल्स में एक एट्रीब्यूट आप यूज़ कर लें रन एट सर्वर ASP का कोड यूज़ करके, तो वो एक सर्वर CONTROL बन जाएगा। वेब सर्वर CONTROL की वजह से वेब डेवलपर को वेब पेजेस बनाने के लिए एच टी एम एल कोड और जावास्क्रिप्ट कोड लिखने की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि ASP में सीधे काम आसानी से हो जाता है, बल्कि इन कोड को ASP.NET automatically developer के लिए जनरेट कर देता है, जैसा मैंने आपको बताया। साथ ही वेब सर्वर CONTROL को प्रोग्राम करना उतना ही आसान होता है जितना कि किसी टूल के लिए प्रॉपर्टी को सेट करना। फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ बताया, अगर आप ASP में कोई सर्वर CONTROL डिज़ाइन कर रहे हैं, वैसे आपको ये करने की आवश्यकता नहीं होती है, ये ऑटोमेटिकली कोड लिखा जाता है, लेकिन फिर भी अगर आप मैन्युअली भी करना चाहते हैं तो ASP colon text box text जो आप लिखना चाहते हैं वो रन एट सर्वर, ये मेन होता है। ये रन एट सर्वर ही इस textbox CONTROL को क्या बना देगा, एक सर्वर CONTROL बना देगा। और अगर आप रन एट सर्वर नहीं यूज़ करते हैं तो वो वेब सर्वर CONTROL नहीं होते हुए आपका लोकल CONTROL ही हो जाता है, क्लाइंट सर्वर CONTROL हो जाता है। इसलिए क्लाइंट सर्वर CONTROL को मैंने इसके अंतर्गत नहीं समझाया है, उसमें बस आपको इतना ही लिखना है कि अगर हम उसमें रन एट सर्वर नहीं यूज़ करते हैं, लोकल यूज़ करते हैं, तो वो आपका क्लाइंट सर्वर CONTROL कहलाता है। जैसे कि आप एच टी एम एल के कोड यूज़ करते हैं वो सब आपके क्लाइंट सर्वर CONTROL ही कहलाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और हमारा आता है कि editing control to a web form, web form पे CONTROL को कैसे ऐड किया जाता है। तो देख लेते हैं कि यदि हम वेब पेज पे CONTROL को जोड़ना चाहते हैं तो विजुअल स्टूडियो में कि में बाईं ओर टूल बॉक्स का उपयोग कर सकते हैं। सभी server side control tool box के पैनल में ही रखे गए हैं। वेब पेजेस पे CONTROL लेने के लिए टूल बॉक्स को ओपन करें और आपको CONTROL वेब पेजेस पे लेना चाहते, जो भी CONTROL आप वेब पेजेस पे लेना चाहते हैं उसे वेब पेज पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए। इसके अतिरिक्त आप CONTROL पे डबल क्लिक करके भी उसे वेब पेज पर ले सकते हैं। यदि टूल बॉक्स स्टूडियो में नहीं दिखाई दे रहा है तो विजुअल व्यू मेन्यू के टू में टूल बॉक्स विकल्प का चयन करें या फिर control plus W plus X की दबाएं, टूल बॉक्स दिखाई देने लगेगा। चलिए मैं इसका प्रैक्टिकल करके आपको बता देता हूँ कि कैसे आ, कैसे किसी टूल को आप वेब पेज पर ले सकते हैं।
चलिए दोस्तों, तो आगे हम देखते हैं कि किसी CONTROL को WEB FORM पर कैसे ऐड करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको .NET को ओपन करना होगा। .NET को ओपन करने के लिए आपको जाना होगा स्टार्ट मेन्यू में। स्टार्ट मेन्यू में आप जाएंगे ऑल प्रोग्राम में। ऑल प्रोग्राम में आपको ऑप्शन मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो 2008। ये वर्जन इंस्टॉल किया हुआ है मैंने मेरे सिस्टम में, और यहाँ पे मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो 2008। इसमें आप जाएंगे। चलिए यहाँ पर जाने के बाद ये थोड़ा सा लोड हो रहा है, ओपन हो रहा है। यहाँ पे जाने के बाद आपको जाना है फाइल में। फाइल में जाना है आपको न्यू में। न्यू में जाने के बाद आपको लेना है वेबसाइट, क्योंकि हम वेबसाइट बना रहे हैं। ASP.NET का यूज़ करके हम वेब एप्लीकेशन बनाते हैं, जैसा कि मैंने आपको इंट्रो में बताया था। चलिए वेबसाइट लेने के बाद थोड़ा सा ये लोड होने में समय लेता है, इसलिए आपको वेट कर, करना होगा थोड़ा थोड़ा इसको, और फिर ही आगे बढ़ना होगा। चलिए इसको ओके कर देता हूँ मैं यहाँ पर। देखिए अब हम, जैसा कि मैंने आपको बताया किसी CONTROL को कैसे आप ऐड करते हैं, तो CONTROL को ऐड करने के लिए आपको एक डिफ़ॉल्ट वेब पेज दिया जाएगा। जैसे ये यहाँ पे दिया हुआ है default dot A S P X, है ना। इसके दो व्यू होते हैं, एक डिज़ाइन व्यू होता है और एक आपका सोर्स व्यू होता है। सोर्स व्यू में आप कोडिंग के माध्यम से कोड डिज़ाइन कर सकते हैं और डिज़ाइन व्यू में जाके आप डिज़ाइन कर सकते हैं। तो हमें डिज़ाइन व्यू में काम करना, आपको डिज़ाइन व्यू में आना पड़ेगा। तो हम डिज़ाइन पर क्लिक कर लेते हैं। डिज़ाइन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड पर टूल बॉक्स मिलेगा। इस टूल बॉक्स में आपको मैंने काफ़ी सारे टूल्स पढ़ाए थे, कैटेगरी वाइज बताए थे। Standard tool, data tool, validation tool, navigation tool, login tool, ऐसे अलग-अलग प्रकार के यहाँ पे टूल्स दिए गए हैं। इसमें से कोई भी टूल को अगर आप अपने वेब पेज पर, ये जो आपका वेब पेज है इस पर आप लेना चाहते हैं, जो एक पेज हमें दिया हुआ है डिफ़ॉल्ट नाम का, इसके ऊपर आप लेना चाहते हैं तो आप ड्रैग एंड ड्रॉप मेथड के माध्यम से इसे ले सकते हैं। ड्रैग एंड ड्रॉप मेथड के माध्यम से मतलब ये है कि मान लीजिए आपको कोई textbox लेना है, तो textbox लेने के लिए आपको इस प्रकार से textbox को क्लिक करना और यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है पेज पर, तो ये आपके वेब पेज पर आ जाएगा। टूल बॉक्स से होते हुए आपके वेब पेज पर ये टूल आ जाएगा। देखिए ये textbox यहाँ पर आ गया। अगर इसी प्रकार से आप कोई बटन लेना चाहते हैं तो बटन पे क्लिक करिए और बटन को भी यहाँ पे लाकर छोड़ दीजिए। इसी प्रकार से आप और कुछ CONTROL टूल लेना चाहते हैं, काफ़ी सारे टूल्स हैं यहाँ पे, है ना। जैसे ड्रॉप डाउन लिस्ट लेना चाहते हैं, ड्रॉप डाउन लिस्ट को लाकर यहाँ पर छोड़ दीजिए। list box लेकर लेना चाहते हैं, list box को लाकर यहाँ पर छोड़ दीजिए। तो इस प्रकार से आप कोई से भी टूल यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप मेथड से भी ला सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप डबल क्लिक मेथड से भी टूल को ला सकते हैं। यहाँ पर किसी भी टूल पर जब आप डबल क्लिक करते हैं तो वो टूल आपके वेब पेज पर आ जाता है, लेकिन वो डिफ़ॉल्ट लोकेशन पर आता है जहाँ पर आपका कर्सर होता है। आप ड्रैग एंड ड्रॉप मेथड से जहाँ पर लाना चाहे टूल वहाँ पर ला सकते हैं, लेकिन डबल क्लिक मेथड से आप वहीं टूल ला सकते हैं जहाँ पर आपका कर्सर होता है। तो ये थी मेथड किसी टूल को वेब पेज पर लाने की। ये आपको एग्जाम में आएगी, आपके सिलेबस में दिया हुआ था टॉपिक, तो मैंने आपको यहाँ पे क्लियर करा दिया। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए इसको यहाँ पर हम क्लोज करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारा अगला जो टॉपिक आता है वो आता है some control in ASP.NET। कुछ कंट्रोल्स आपको दिए गए आपके सिलेबस में, उसको समझाना है तो हम देख लेते हैं कौन कौन से कंट्रोल्स दिए गए हैं। ऐसे आपको एग्जाम में लिख कर आना है। तो पहला दिया है आपका लेवल control. लेवल control क्या होता है? तो level control web page design में यूज़ होने वाला सबसे इंपॉर्टेंट control होता है, जो किसी भी मैसेज को डिस्प्ले करने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसमें लिखे गए टेक्स्ट को रन टाइम में बिना कोडिंग के चेंज नहीं किया जा सकता और इसका मुख्य प्रयोग कब होता है? किसी अदर control को डिफाइन करने के लिए। लेबल जैसा कि किसी ब्रांड या किसी प्रोडक्ट को डिफाइन करने के लिए लेबल लगाया जाता है, बिना लेबल के वो प्रोडक्ट कोई काम का नहीं होता। ऐसे यहाँ पर भी अदर कंट्रोल्स किसी काम के नहीं होते जब तक कि उसमें लेबल लगाया नहीं गया हो। जैसे कि यूज़र से कुछ डेटा इनपुट लेना, उसका नाम इनपुट लेना है या फिर एड्रेस इनपुट लेना है, और आप लेबल ही नहीं देंगे कि please enter your name, please enter your address, इस प्रकार से लेबल नहीं लगाएंगे तो यूज़र को कैसे पता लगेगा कि उसको क्या एंटर करना। तो लेबल बहुत ही इंपॉर्टेंट control होता है। इसकी कुछ प्रॉपर्टी हम यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहली प्रॉपर्टी आईडी आती है। आईडी वैसे तो सभी की प्रॉपर्टी है, तो ये कॉमन प्रॉपर्टी होती है। इस प्रकार इस प्रॉपर्टी के माध्यम से लेबल को प्रोग्रामिंग के समय पर पहचाना जा सकता है और इसके माध्यम से ही हम इसमें कोडिंग करते हैं। ऑटो साइज, ऑटो साइज एक बुलियन टाइप की प्रॉपर्टी होती है, मतलब एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है जिसकी वैल्यू ट्रू या फॉल्स ही होती है। इसे ट्रू सेट करने पे लेबल का साइज टेक्स्ट के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली चेंज हो जाता है और फॉल्स सेट करने पे मैन्युअली आप इसे चेंज कर सकते हैं। फिर आती है टेक्स्ट। इस प्रॉपर्टी का उपयोग करके लेबल में आप डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट लिखें सकते हैं। नेक्स्ट control जो आता है वो हमारा आता है check box control. Check box control ASP.NET के अंतर्गत चेक बॉक्स control के माध्यम से यूजर को मल्टीपल ऑप्शन सिलेक्शन की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है। चेक बॉक्स control में बाय डिफॉल्ट राइट साइड में टेक्स्ट डिस्प्ले होता है और टेक्स्ट के पहले अर्थात लेफ्ट साइड में एक रेक्टेंगुलर बटन डिस्प्ले होता है, जिसे सिलेक्ट होने पर चेक का सिंबल दिखता है और इसमें डिस्प्ले होने लग डिस्प्ले होने लगता है और अनचेक सिलेक्ट होने पर चेक का सिंबल हट जाता है। इसकी भी तीन प्रॉपर्टी होती है। पहली होती है आईडी, जो कि इसे प्रोग्रामिंग के दौरान पहचानने में मदद करती है। दूसरी होती है चेक, इसे चेक करने पर बाय डिफ़ॉल्ट चेक या अनचेक निर्धारित कर सकते हैं। टेक्स्ट प्रॉपर्टी जो रहती है वो बाय डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट लिखने के लिए हेल्प करती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं तो आता है radio button control. Radio button control ASP.NET के अंतर्गत radio button control का यूज़ भी चेकबॉक्स control की तरह किया जाता है, लेकिन यह सिंगल सिलेक्शन प्रोवाइड करता है, जबकि checkbox control multiple selection provide करता था। radio button में लेफ्ट साइड पर एक सर्कल डिस्प्ले होता है, जबकि radio button के राइट साइड में रे, radio button के लिए शो होने वाला डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट। इसके भी तीन प्रॉपर्टी होती है। पहली वही आईडी प्रॉपर्टी होती है, जिसे प्रोग्रामिंग के दौरान पहचानने में मदद करती है। चेक प्रॉपर्टी होती है जो कि इसे check uncheck default uncheck decide करने के लिए मदद करती है, और टेक्स्ट प्रॉपर्टी डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट लिखने का काम करती है। अगला CONTROL आता है वो है textbox control. ASP.NET के अंतर्गत textbox control का यूज़ उपयोग यूज़र इनपुट लेने के लिए करता है। किसी विशेष परिस्थितियों में textbox का उपयोग आउटपुट देने के लिए भी किया जा सकता है, पर अधिकतर इसका यूज़ इनपुट लेने के लिए ही करते हैं। प्रॉपर्टी अगर देखें तो पहली प्रॉपर्टी आईडी आती है जो कि प्रोग्रामिंग के दौरान इसे पहचानने में मदद करती है। बैक कलर, इसका use background colour text box के बैकग्राउंड कलर को चेंज करने के लिए किया जा सकता है। बॉर्डर कलर, इसका यूज़ textbox की बॉर्डर कलर चेंज करने के लिए किया जा सकता है। बॉर्डर स्टाइल, इस प्रॉपर्टी का यूज़ textbox की बॉर्डर स्टाइल सेट करने के लिए किया जाता है। और टेक्स्ट, इससे textbox के अंदर डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट लिखने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट CONTROL हमारा आता है वो आता है बटन CONTROL. ASP.NET के अंतर्गत बटन CONTROL एक पुश बटन की तरह का पुश बटन की तरह किया जाता है, यूज़ पुश बटन की तरह किया जाता है। और पुश बटन एक सबमिट बटन या कमांड बटन हो सकते हैं। डिफ़ॉल्ट रूप से यह CONTROL एक सबमिट बटन है। सबमिट बटन में कमांड का नाम नहीं होता और एक क्लिक होने पर यह सर पर सर्वर पर पेज को पोस्ट कर देता है। सबमिट बटन क्लिक करने के लिए गए कार्यों को CONTROL करने के लिए कोड को बटन की इवेंट पर लिखा जाता है। सबमिट बटन पर क्लिक कर जो हम करते हैं तो उसमें जो कार्य करना होता है उसके लिए जो भी कोड रहता है वो इसकी इवेंट पे लिखे जाते हैं। इसकी प्रॉपर्टी देखें तो पहले आईडी प्रॉपर्टी होती है जो इसे पहचानने के लिए काम करती है। बैक कलर जो रहती है इसके बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हैं। बॉर्डर कलर से आप इसका बॉर्डर कलर चेंज कर सकते हैं और टेक्स्ट से इसका डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट चेंज कर सकते हैं। प्रॉपर्टी तो लगभग सेम होती है। List box control, list box control ASP.NET के अंतर्गत list box control का उपयोग WEB FORM पर आइटम की सूची दिखाने के लिए किया जाता है। यहाँ यूज़र सुविधा के अनुसार सिंगल या मल्टीपल आइटम सिलेक्शन की फैसिलिटी दी जा सकती है। इसकी प्रॉपर्टी देखें तो आईडी आती है। इस प्रॉपर्टी के माध्यम से list बॉक्स को प्रोग्रामिंग के दौरान पहचाना जाता है। Back colour, back colour property का यूज़ बैकग्राउंड कलर चेंज करने के लिए किया जाता है और मेन प्रॉपर्टी इसकी आइटम होती है जिसका यूज़ list box में डिफ़ॉल्ट लिस्ट बनाने के लिए किया जाता है। फिर इसकी आती है selection mode. Selection mode property का यूज़ सिंगल या मल्टीपल सिलेक्शन मोड इनेबल करने के लिए किया जाता है। तो ठीक है दोस्तों, मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन पर ज़रूर क्लिक करें। और आप अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके हमें बताइए ज़रूर कि वीडियो कैसा आपको लगता है, ताकि हम मोटिवेट हो इसी प्रकार से और वीडियो बनाने के लिए। Thank you.